Hello friends, welcome to my channel. आज हम सूजी के uttapam बनाने वाले हैं, लेकिन बिल्कुल अलग तरीके से बनाएंगे जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं और उसके साथ में प्याज की चटनी जो कि बहुत अच्छी लगती है इस uttapam के साथ में। तो चलिए देखते हैं हमने दोनों चीज़ें कैसे बनाई हैं। तो सबसे पहले तो प्याज की चटनी की प्रिपरेशन कर लेते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पे बोल के अंदर वन टेबलस्पून इमली का जो पल्प आता है मार्केट में वो लिया है, जिसके अंदर बीज हैं, इसके सीड्स हैं मतलब, और इसको गर्म पानी में हमें डालकर भिगो के रख देना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए, ताकि जो इमली है ना अच्छी तरीके से फूल जाएगी। और जब तक इमली का पल्प ना पंद्रह से बीस मिनट के लिए भीग रहा है तब तक हमने यहाँ पर एक प्याज लिया है मीडियम साइज़ का, उसको स्लाइसेस में कट कर लिया है और एक मसाला प्रिपेयर करेंगे। उससे ना जो uttapam बनाते हैं सूजी के, उससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो यहाँ पे पैन के अंदर आप थोड़ा सा ऑयल इसमें ऐड करिए। ऑयल जब थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो हाफ टी स्पून के करीब हमने मस्टर्ड सीड्स का इस्तेमाल किया। जब हल्की सी चिटकने लग जाएंगी तब इसके अंदर ऐड कर देंगे करी पत्ते। करी पत्ते से बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो ड्राई हैं, अगर फ्रेश है तो फ्रेश इस्तेमाल कीजिए। करी पत्ते वगैरह हल्के से भुन जाएंगे तब इसमें प्याज जो हमने स्लाइस में कट करा है वो डाल देते हैं। अब इसको पाँच से सात मिनट के हमें भून लेना है, जैसे कि प्याज का कलर ना ट्रांसलूसेंट हो जाएगा, हल्का सा ट्रांसपेरेंट सा, उतनी देर हमें इसे भून लेना है। और इसका टेस्ट और अच्छा करने के लिए हमने यहाँ पे ऐड कर रहे हैं इसके अंदर हम थोड़ी सी अदरक। तो एक इंच के करीब हमने यहाँ पे अदरक के इस तरह के पीसेस कट कर लिए, अदरक डाल दिए, थोड़ी सी हरी मिर्च। अगर आपको थोड़ा सा स्पाइसी uttapam पसंद है ना तो हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी सी आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। और थोड़े से तीन से चार कली यहाँ पर लहसुन के इस्तेमाल कर लिए और सारी चीज़ें अच्छे से एक दो मिनट में ही पक जाएंगी। इसको हम निकाल लेंगे एक बोल के अंदर। और uttapam के लिए ना जो मसाला बनाते हैं ना, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है uttapam के अंदर। इसको हम बोल में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब बिल्कुल ठंडा हो जाएगा तब हम इसका इस्तेमाल करेंगे। फिर हम आगे देखते हैं हमने कैसे बनाए हैं इससे uttapam. और हमने जो uttapam का मसाला बना के रेडी किया, जब तक वो ठंडा हो रहा है तब तक हम चटनी के लिए प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो सेम पैन के अंदर हमने थोड़ा सा सरसों डाल दिए, वन टीस्पून ऑयल डाला है। तेल हमें थोड़ा सा कम लग रहा था क्योंकि जब सरसों थोड़ी सी चिटकने लग जाएगी तो इसमें डाल देंगे टू टेबलस्पून के करीब मूंगफली के दाने हमने इस्तेमाल किए। अब मूंगफली के दानों को हमें थोड़ा सा भून लेना। आप देखेंगे ना जब कलर हल्का सा चेंज हो जाएगा तब इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे हम। तो यहाँ पे हमने दो तीन कली लहसुन की डाली, थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दी और थोड़ी सी अदरक डाल दिए। और इसके बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा प्याज। तो एक प्याज मीडियम साइज़ का हमने इसके अंदर डाला है और थोड़ा सा नमक डालने के बाद में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर लेनी है। हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा उतनी देर हमें इसे पका लेना है। और वैसे तो चटनी के अंदर ना जो खड़ी मिर्च होती है ना, कश्मीरी मिर्च होती है, वो इसके अंदर डाल सकते हैं, लेकिन इस टाइम हम यहाँ पे जो इस्तेमाल कर रहे हैं वो लाल मिर्च का पेस्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे बहुत अच्छा रंग आता है। सिर्फ रंग के लिए डाला जाता है क्योंकि जितना भी स्पाइसी पसंद है वो आप हरी मिर्च से डाल सकते हैं उसको। और अगर आपको जो कलर चाहिए वो यहाँ पे जो लाल मिर्च होती है जिसमें कलर होता है, स्पाइसीनेस बिल्कुल भी नहीं होती, वो इसके अंदर हमने ऐड कर दिया है।
और लाल मिर्च का पेस्ट डालने के बाद में ना दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरीके से हमें पका लेना है ताकि जो लाल मिर्च ना पकने के बाद में उसका कलर और अच्छा निकल के आता है। और यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं, सारी चीज़ें अच्छे से सॉफ्ट भी हो गई हैं। इसको हम निकाल लेते हैं एक बोल के अंदर और इस मसाले को भी हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद इसकी हम चटनी बनाएंगे। तब तक हम आगे की प्रोसेस देख लेते हैं कि हमने जो पहले uttapam के लिए जो मसाला बना के रखा था ना वो ठंडा हो चुका है पूरी तरीके से। आप देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा सा इस वजह से चेंज आपको लग रहा है क्योंकि हमने लोहे के पैन में बनाया था ना, तो इस वजह से हल्का सा कलर चेंज हो जाता है लोहे के बर्तन में कोई चीज़ बनाते हैं जब। अब इसको हमने जार में डाल दिया है। यहाँ पे चार से पाँच बड़े चम्मच दही का इस्तेमाल कर रहे हैं। दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं, हल्का सा खट्टा अच्छा लगता है, ज़्यादा खट्टा ना टेस्ट ख़राब कर देता है चीज़ों का। और बिल्कुल फाइन सा आपको पेस्ट बना के रेडी कर लेना है इसका। देखिए हमने निकाल लिया इसको बोल के अंदर। अब इसमें ऐड करेंगे हम सूजी। तो यहाँ पे एक कप हमने सूजी का इस्तेमाल किया है और ये महीन वाली सूजी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर मोटी, काफ़ी मोटी सूजी होती है ना, कोई कोई मार्केट में मिलती है बहुत मोटी सूजी है, तो सारा जो मसाला आपने बनाया है उसके साथ में सूजी को भी पीस लीजिए थोड़ा सा पानी डालकर। तो यहाँ पे टेस्ट के हिसाब से नमक हमने डाल दिया है। नमक डालने के बाद में सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड कर देते हैं पानी। तो पानी हमने लगभग आधा कप के करीब इस्तेमाल किया है। वैसे जो महीन सूजी होती है ना बहुत ज़्यादा नहीं फूलती है, मोटी वाली सूजी यहाँ बहुत ज़्यादा फूलती है। इसको मैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए तब भी हम इसको रख देंगे कवर करके, ताकि इससे जो uttapam बनाते हैं ना वो बहुत अच्छे बनेंगे। थोड़ा सा पानी और इसके अंदर ऐड कर दिया है हमने और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, थोड़ा सा थिक बैटर बन के रेडी हो गया है। इसको 15 मिनट्स के लिए रख देते हैं हम कवर करके। उसके बाद इसके हम uttapam बनाना स्टार्ट करेंगे। और जब तक ये रेस्ट कर रहा है तब तक यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले हमने रखा था इसको इमली को। इमली का जो पल्प होता है ना उसको भिगो के रखा था पानी में, उसको हम इससे स्ट्रेनर से छान लेते हैं। जार के ही अंदर हमने छान लिया इसको। तो सारा का सारा पल्प इस तरीके से आप निकाल लेंगे पहले। और इसके बाद जो हमने मसाला बनाया था, मीन्स जो चटनी के लिए हमने प्याज वगैरह भून के रखे थे, वो इसके अंदर हम डाल देते हैं। और इसके अंदर अगर आप चाहें ना तो गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो प्याज होता है ऑलरेडी मीठा ही होता है, मीठा लगता है खाने में, इस वजह से हमने इसके अंदर गुड़ नहीं इस्तेमाल किया है। और यहाँ पे थोड़ा सा हम पानी ऐड कर दे रहे हैं। पानी बहुत ज़्यादा हमें नहीं ऐड करना है क्योंकि ये वाली ना चटनी थोड़ी सी गाढ़ी अच्छी लगती है। इसका बहुत ही फाइन सा पेस्ट बना लेना है हमको। कम से कम एक से डेढ़ मिनट इसको अच्छा से चलाएंगे तब फाइन सा पेस्ट बन जाएगा। ये देखिए हमने बना के रेडी कर ली चटनी। बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, जो सूजी के uttapam बनाएंगे ना उसके साथ बहुत अच्छी लगती है। इसके अंदर ऐड कर देना नमक, क्योंकि नमक हमने पहले नहीं मिलाया है इसके अंदर। अब सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, बस हमारी चटनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसको निकाल लेंगे एक बोल के अंदर और एक इसके अंदर तड़का भी लगा देंगे जिससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। कहते हैं तो एक पैन के अंदर वन टीस्पून ऑयल लिया है, हाफ टी स्पून तिल हमने डाला है, सफ़ेद तिल। हल्का सा भुनने लग जाएगा तब इसके अंदर हम करी पत्ता और एक खड़ी मिर्च डाल देंगे। अब सारी चीज़ों को थर्टी सेकेंड्स के लिए हमें भून लेना है। जब आप तिल में जो थोड़ी सी खुशबू होती है ना वो आने लग जाएगी तब समझ लीजिए आपका तड़का बिल्कुल रेडी है। इसको हम डाल देते हैं गर्मा गर्म तड़के को इस चटनी के ऊपर।
और हमारी बहुत ही टेस्टी सी प्याज की हल्की खट्टी, हल्की सी मीठी चटनी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। इसको जब uttapam के साथ सर्व करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं uttapam खाने में और साथ में। और अब हमें सिर्फ uttapam बनाने हैं तो सूजी को पंद्रह मिनट रखे हुए हो चुके हैं। और सूजी काफ़ी महीन सूजी थी ना तो बहुत ज़्यादा सोख नहीं करती है, पानी पानी नहीं सोखती है मीन्स। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा थिक नहीं हुआ है बैटर। अब इसके अंदर फ्लफीनेस लाने के लिए हमने इस्तेमाल किया है इनो, तो हाफ टी स्पून इनो इसके अंदर ऐड कर रहे हैं एंड वन फोर्थ टी स्पून और हमने इनो डाला है। बहुत ज़्यादा इनो डालने से क्या होता है, जो uttapam का टेस्ट होता है ना वो भी बिगड़ जाता है। और यहाँ पे जो वाइट वाला इनो आता है वो अवेलेबल नहीं था, तो हम इस वजह से ऑरेंज वाला इस्तेमाल कर रहे हैं। वैसे इसका टेस्ट भी नहीं आता है uttapam के अंदर, ना ही कोई कलर भी आता है। बस इसके अंदर पानी डाल देंगे, वन फोर्थ कप के करीब हमने पानी इस्तेमाल किया है। और आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी, थोड़ा सा रनी सा बैटर हमको बना के रेडी कर लेना है। अब जब आप इनो ऐड करेंगे ना तभी आप पैन भी रख दीजिए ताकि जो पैन अच्छे से गर्म हो जाए, नहीं तो काफ़ी देर बाद बनाएंगे तो जिसके अंदर फ्लफीनेस होती है ना वो नहीं आ पाती है। और यहाँ पे हमारा पैन गर्म हो चुका है। मीडियम फ्लेम रखेंगे, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम करेंगे ना तो एकदम से जल जाएगा और अंदर से पक भी नहीं पाएगा। और यहाँ पे हम घी ऑयल कुछ भी नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि हम काफ़ी सारी चीज़ें बैटर के अंदर ऐड कर चुके हैं, जिसकी वजह से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब इसको मीडियम साइज़ के uttapam बना के रेडी कर लेंगे। अगर आप एक कप सूजी बनाएंगे ना, मतलब बैटर बनाएंगे एक कप सूजी का, तो दो लोगों के लिए आराम से हो जाता है ब्रेकफास्ट। इसको कवर करके रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए। जब आप देखेंगे ना ऊपर की जो इसका जो लेयर है वो थोड़ी सी ड्राई हो गई, it means ये नीचे से भी कुक हो चुका होगा। इसको पलट देंगे और तीन से चार मिनट के लिए हम पलट के ही पका लेंगे ताकि ये दोनों तरफ अच्छी तरीके से कुक हो जाए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका कलर कितना अच्छा सा आया है। हल्का से ऊपर घी हमने लगा लिया, अगर आप चाहें तो ऐसे लगा सकते हैं, नहीं तो हमने बाकी के जो बनाए कुछ भी हमने घी का इस्तेमाल नहीं किया है। और नीचे इसको पकते हुए भी दो से तीन मिनट हो चुके हैं। बस हमारा सूजी का बहुत ही टेस्टी सा uttapam बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसको आप अनियन सूजी uttapam भी बोल सकते हैं, जो कि बहुत अच्छा लगता है खाने में। इसी तरीके के सारे बना के हम रेडी कर लेंगे और सर्व करेंगे अपनी प्याज वाली चटनी के साथ में।
और आपको देखने में लग रहा होगा कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने और ये चटनी के साथ में बहुत टेस्टी लगते हैं।
और अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल cook with shiva को subscribe कर लीजिए। हमारे साथ बने रहिए अच्छी अच्छी रेसिपीज़ के लिए, नए नए आइडियाज़ के लिए। तब तक के लिए take care and thanks for watching.